बुराडी में जन्तादल युनाइटेड और भारतिय जन्तापार्टी का गड़बन दनलगबग तैमाना जा रहा है। इसी के चलते जन्तादल युनाइटेड से पूर्व प्रत्याशियो अदिल्ली प्रदेश अध्यक जहलिंद कुमार बुराडी में जीत की ताल ठोकते हुए लोगों के बीच महँच रहे हैं वोट की अपील भी कर रहे हैं। शैलिंद कुमार ने चुनाव प्रचार की शुरुआत काफी समय पहले से ही कर दी थी और अब पद्यात्राओ का दौर शुरू हो चुका है। पद्यात्राओ की है करी आज कादी विहार अलाके में पहुची जहां लोगों ने भी उनका भरपूर समर्थन किया और उनको दो हजार पच्चिस की विधानसबा चुनाव में जीत दिलाने का वादा भी किया। चैलिंद कुमार का कहना है कि अगर जनता बदलाव कर उनको मौका देती है तो वो बुराडी को पूरी दिल्ली की नंबर वन विधानसबा बनाएंगे और पांस्च नहीं बलकि दो साल के अंदर या लोगों को काम देखने को मिलेगा। देख रहे हैं कि किस तरस से तरस्त है। सामने नली बह रही है सरकों पे, नाली सरकों पे है, तीन बार के विधायक रहे है, इनकी सरकार रही, कोई विकास नाम की कोई चीज नहीं है, कही विकास नहीं हुआ। तो आखिर खब तक यहां के जनता इंतिजार करेगी बुरारी के विकास के लिए मेरे लिए बहुत ही बहुत ही स्वर्णिंग समय होगा दो शाल में ही मैं बुरारी का काया कलब करके छोड़ूँगा अपने नेताओं के माध्यम से अपने नितीश कुमार के माध्यम से इस तर बुरारी का चर्टा भी पुरा विश्व पुरा दुनिया और दिल्ली का नंबर वन बिल्हां सभा बनाओंगा यहीं मेरे कलना है